Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today I am going to discuss about the reproduction in Laminaria. Laminaria जो है इसके अंदर दो तरह की जनरेशन्स आती हैं sporophyte generation and gametophyte generation. Sporophyte generation gametophyte बनाती है और गैमेटोफाइट जनरेशन स्पोरोफाइट जनरेशन बनाती है। जो स्पोरोफाइट जनरेशन है वो ए सेक्सुअल मेथड के ज़रिए से बनती है, ठीक है, जिसके अंदर स्पोर्स बनेंगे और स्पोर्स हमेशा ए सेक्सुअली प्रोड्यूस होते हैं। और जो इसका गैमेटोफाइट है वो बाय sexual reproduction बनता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इसके अंदर स्पोरोफाइट से स्पोर किस तरह से बनेंगे बाय asexual reproduction. तो इसमें जो स्ट्रक्चर है हमने पीछे पढ़ा था, उसकी प्लांट बॉडी जो है वो लैमिना लाइक होती है, ब्लेड की तरह की होती है और उस ब्लेड के ऊपर बहुत सारे सोराई मौजूद होते हैं, ठीक है। सोराई क्या होती है? ये एक कैविटी होती है जिसके अंदर बहुत सारे स्पोरेंजिया प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। एक कैविटी है जिसके अंदर बहुत सारे स्पोरेंजिया प्रेजेंट हैं और स्पोरेंजिया भी एक कप लाइक स्ट्रक्चर ही होता है जिसके अंदर स्पोर्स प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें स्ट्रक्चर क्या नज़र आ रहा है? सोराई है, उसके अंदर स्पोरेंजिया है और स्पोरेंजिया के अंदर मल्टीपल स्पोर्स प्रोड्यूस हो रहे हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पर हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, इनको हम बोलते हैं paraphysis. Paraphysis is a sterile structure, इसका रिप्रोडक्शन के अंदर कोई रोल नहीं होता। तो जब ये यहाँ से स्पोरेंजिया और सोराई टूटेंगे, डिस्पर्स करेंगे स्पोर्स को, तो ये भी साथ में डिस्पर्स हो जाएंगे, ये रिप्रोडक्शन में हेल्प नहीं करते। तो यहाँ पर जो स्पोर्स बनेंगे वो स्पोर कौन सा है? जू स्पोर है, यानी कि मोटाइल स्पोर्स बनते हैं जिनके अंदर दो फ्लैजेला प्रेजेंट होते हैं और ये फ्लैजेला इसको मूवमेंट में हेल्प करते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे कि इसके अंदर जो स्पोर फॉर्मेशन है वो किस तरह से होती है। ये हमारे पास एक सिंगल स्पोरेंजिया है और इसके अंदर एक न्यूक्लियस मौजूद है, ठीक है, एक स्पोरेंजिया और उसके अंदर एक न्यूक्लियस है। तो इस न्यूक्लियस के अंदर जो फर्स्ट डिवीजन होगी वो मियोसिस होगी, ठीक है, और मियोसिस के नतीजे में हमेशा चार सेल बनते हैं। मियोसिस होती है तो चार हिप्लॉइड सेल बनते हैं। तो यहाँ पर स्पोरेंजिया के अंदर चार सेल बन गए हैं, ठीक है। और उसके पास सेकंड डिवीजन जो होगी वो माइटोसिस होगी। माइटोसिस एक बार नहीं होगी बल्कि इसके अंदर मल्टीपल माइटोसिस डिवीजन्स होंगी जिसके नतीजे में 32 टू 64 सेल बन जाते हैं, ठीक है। मियोसिस फर्स्ट डिवीजन चार सेल बनाएगी, उसके बाद मल्टीपल माइटोसिस डिवीजन्स होंगी जिसके नतीजे में 32 टू 64 सेल जो हैं वो बन जाएंगे। <clears throat> अब जो उसके जो न्यूक्लियाई पहले बने हैं वो न्यूक्लियाई थोड़ा थोड़ा साइटोप्लाज्म लेते हैं और सेल की शेप इख्तियार कर जाते हैं, ठीक है। और हर सेल में फ्लैजेला डेवलप हो जाते हैं, दो दो फ्लैजेला डेवलप हो जाएंगे, जिसकी मदद से ये स्पोर सेल जो होते हैं वो जू स्पोर के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। तो जब ये सेल मैच्योर होंगे तो यहाँ से स्पोरेंजिया ब्रस्ट हो जाएगी, टूट जाएगी और ये जू स्पोर जो होंगे वो बाहर आ जाएंगे। और ये यहाँ से पानी के अंदर हैं और एक्वेटिक इन्वायरमेंट के अंदर हैं, तो फ्लैजेला की मदद से मूव करके या तो <clears throat> या तो कहीं पे सेटल डाउन हो जाएंगे या फिर फ्रीली फ्लॉट करते रहेंगे। तो थोड़े अरसे के लिए ये फ्रीली फ्लॉट करते रहते हैं और उसके बाद फिर क्या करते हैं, अपने फ्लैजेला लॉस कर देते हैं और फ्लैजेला लॉस करने के बाद ये एक सर्कुलर बॉडी बना लेते हैं। फिर इनके जर्मिनेशन का टाइम आता है। तो जर्मिनेशन करने के जब जर्मिनेशन कर रहे होंगे तो इनसे एक जर्म ट्यूब डेवलप होगी, इस स्पोर से जर्म ट्यूब डेवलप होगी और ये ट्यूब सेप्टा के ज़रिए से बाकी स्पोर से अलग हो जाएंगी। इसका न्यूक्लियस, इसके क्रोमेटोफोर बॉडीज़ होती हैं वो सारी इस जर्म ट्यूब के अंदर चली जाती हैं और ये जर्म ट्यूब फिर आगे क्या बनाती है, गैमीटोफाइट स्ट्रक्चर डेवलप कर देती है। तो यहाँ तक एक जनरेशन कंप्लीट होगी जिससे स्पोरोफाइट कन्वर्ट हो गया है गैमीटोफाइट के अंदर, ठीक है। यहाँ मैं एक दफ़ा रिवाइज कर देती हूँ। फर्स्ट डिवीजन मियोसिस होगी जिसके नतीजे में स्पोरेंजिया के अंदर जो न्यूक्लियस मौजूद है वो चार हिस्सों में डिवाइड हो जाएगा। फिर उसके न्यूक्लियस में बहुत सारी माइटोसिस डिवीजन्स होंगी और तकरीबन 32 टू 64 न्यूक्लियाई सेल बन जाएंगे। अब न्यूक्लियाई जो होंगे वो थोड़ा थोड़ा साइटोप्लाज्म लेने के बाद सेल्स में कन्वर्ट हो जाएंगे, स्पोर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे और फिर उन स्पोर्स में फ्लैजेला डेवलप होंगे और वो कन्वर्ट हो जाएगा जूस्पोर के अंदर। स्पोरेंजिया टूट जाएगा, ये रिलीज़ हो जाएंगे। उसके बाद अपने फ्लैजेला लॉस करने के बाद ये सर्कुलर बॉडी के अंदर कन्वर्ट हो जाएंगे। फिर जर्म ट्यूब डेवलप करेंगे और जर्म ट्यूब जो है वो गैमेटोफाइट स्ट्रक्चर डेवलप करेगी। यहाँ तक इसकी asexual reproduction होती है और जब सेकंड है वो होती है sexual reproduction. इसके बाद अब गैमेटोफाइट बन चुका है। अब गैमेटोफाइट क्या करेगा, sexual reproduction करेगा, जिसके अंदर मेल एंड फीमेल दो स्ट्रक्चर बनते हैं। जो फीमेल स्ट्रक्चर होता है उसे हम ओगोनियम बोलते हैं और जो मेल स्ट्रक्चर होता है उसे हम एंथ्रीडियम बोलते हैं। ये दोनों अलग अलग स्ट्रक्चर डेवलप होते हैं। मेल क्योंकि ये डायोशियस है, डायोशियस का मतलब होता है जिसके अंदर मेल बॉडी अलग बनती है, फीमेल बॉडी अलग बनती है। दूसरा क्या है, ओगोमस, ओगैमस टाइप। ओगैमस में ये होता है कि well develop male and female structure बनेंगे, जिसमें डिफ्रेंशिएशन होती है कि मेल सेल स्पर्म प्रोड्यूस करेगा और फीमेल सेल जो है वो ओवा या एग सेल प्रोड्यूस करेगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे एंथ्रीडियल स्ट्रक्चर कि एंथ्रीडिया किस तरह से डेवलप होता है, जो कि मेल स्ट्रक्चर है। अब यह जो गैमेटोफाइट है, जो मेल गैमेटोफाइट होता है उसकी शेप इस तरह की होती है कि उसके अंदर बहुत सारी लेटरल ब्रांचेज होती हैं।
इन लेटरल ब्रांचेस की जो टिप्स होती हैं उनके ऊपर एंथ्रीडिया डेवलप होते हैं। टिप वाले सेल के अलावा जो बाकी नीचे वाले सेल हैं इनको हम बोलते हैं मेल गैमेटोफाइट, ठीक है, मेल गैमेटोफाइट। और इसकी जो टिप वाला सेल है उसे हम बोलते हैं एंथ्रीडिया। एंथ्रीडिया क्या करेगा, डिवाइड करेगा और डिवाइड होके स्पर्म सेल या एंथ्रोजॉइड सेल बना देगा, ठीक है। नेक्स्ट आती है ओगोम, ओगोनियम। ओगोनियम भी सेम, यानी कि जो गैमेटोफाइट प्रोड्यूस हुआ था उसमें से कुछ सेल मेल गैमेटोफाइट बनाएंगे और कुछ जो स्पोर्स हैं वो क्या बनाएंगे, फीमेल स्ट्रक्चर डेवलप करेंगे या फीमेल गैमेटोफाइट बनाएंगे। तो फीमेल स्ट्रक्चर जो होते हैं वो भी एक से ज़्यादा प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। ये जो नीचे वाला स्ट्रक्चर, ये जो स्टेम लाइक स्ट्रक्चर है, ये है फीमेल गैमेटोफाइट और ये इसके टिप वाला जो सेल है इसे हम बोलते हैं ओगैमस सेल, ठीक है। यहाँ पर एग मौजूद होगा तो ये है ओगैमस सेल और ये है फीमेल गैमेटोफाइट, ठीक है। टिप के ऊपर ओगोनल सेल होता है और उसके अंदर एग सेल होगा जो कि मैच्योर हो जाएगा और ये लॉन्गर भी सेल होता है और थिकर भी होता है। अब हम इसके डेवलपमेंट देखते हैं। ये हमने एक जो है वो फीमेल गैमेटोफाइट लिया है, फीमेल गैमेटोफाइट ओगोनल सेल जिसके अंदर एग सेल मौजूद है। अब यहाँ पर क्या होगी, फर्टिलाइजेशन होगी, क्योंकि स्पर्म सेल मैच्योर हो गए हैं, वो वहाँ से स्पोरेंजिया से रिलीज़ होंगे और आके एग सेल को यहाँ पे फर्टिलाइज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एग सेल भी हिप्लॉइड था, स्पर्म सेल जो आएगा वो भी हिप्लॉइड होगा। तो जब इनकी फर्टिलाइजेशन होगी तो ये क्या बन जाएगा, ये डिप्लॉइड सेल में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। ये हमारे पास डिप्लॉइड सेल जिसे हम जाइगोट बोलते हैं वो बन चुका है। नीचे अभी तक ये फीमेल गैमेटोफाइट के साथ अटैच है। इसके अंदर क्या होगी, इसके अंदर माइटोसिस स्टार्ट होगी, एक से दो सेल बनेंगे, दो से चार सेल बनेंगे और तकरीबन चार से आठ सेल इस तरह से डिवाइड होते होते बन जाएंगे और ये क्या कहलाएगा, एम्ब्रियो कहलाएगा। और जितनी भी डिविजन्स हुई हैं उसके होने के बाद तक अभी भी ये स्टिल गैमेटोफाइट के साथ अटैच है, ठीक है। तो जब मल्टीपल फोर से एट सेल बन जाते हैं तो जो सबसे लोअर मोस्ट सेल होता है गैमेटो इसका ओगैमस सेल का, ये क्या करता है, ये बाहर की तरफ आउटग्रोथ बनाना शुरू कर देता है। ये नीचे की तरफ डेवलप करेगा और क्या बनाएगा, होल्ड फास्ट बनाएगा, जो सबसे नीचे वाला स्पोरोफाइट का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। सबसे लोअर सेल क्या करेगा, बाहर की तरफ निकल रहा है, बाहर की तरफ आउटग्रोथ बनाता है और ये आगे जाके होल्ड फास्ट बना देगा। तो ये जो यहाँ पर इसके टिप वाले से ये जो होल्ड फास्ट बनी है, ठीक है, इसने आगे जाके राइजॉइड बनाए, तो इसके यहाँ वाले जो सेल हैं वो क्या है, मेरिस्टेमेटिक हैं, क्या जो एक्टिवली डिवाइड कर सकते हैं। ये डिवाइड होंगे और डिवाइड होने के बाद नीचे की तरफ स्टाइप बना देंगे और ऊपर की तरफ ब्लेड और लैमिना बना देंगे, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें डेवलप हो चुकी हैं, hold fast, stipe and blade structure. और इस तरह से फिर से दोबारा ये क्या बन गया, स्पोरोफाइट का स्ट्रक्चर बन गया, ठीक है। गैमेटोफाइट से अब क्या बन चुका है, स्पोरोफाइट स्ट्रक्चर दोबारा से बन चुका है।
और लास्ट पे आती है इसकी alternation ऑफ generation. मैंने आपको शुरू में भी बताया था कि इसके अंदर जो है वो दो जनरेशन हैं, gametophyte generation and sporophyte generation. तो साइकिल स्टार्ट कहाँ से होता है? स्पोरोफाइट जनरेशन से स्टार्ट होता है, जिसके अंदर तीन स्ट्रक्चर हैं, hold fast, stipe and blade होता है, ठीक है। तो अब इसके अंदर क्या होनी है, इसके अंदर स्पोर्स प्रोड्यूस होंगे। स्पोर्स कौन से हैं? जूस्पोर हैं, और वो प्रोड्यूस होते हैं बाय मियोसिस। जो हमारे पास स्पोरोफाइट है वो डिप्लॉइड है और जो स्पोर्स प्रोड्यूस होंगे वो हिप्लॉइड होंगे, क्योंकि स्पोरोफाइट के अंदर मियोसिस हुई है, ठीक है। जूस्पोर लेबरेट होते हैं, अलग हो जाते हैं और उसके बाद जर्म ट्यूब डेवलप करते हैं और जर्म ट्यूब आगे जाके क्या बनाती है, गैमीटोफाइट बना देती है। अब गैमीटोफाइट जो है वो दो तरह का बनता है, female gametophyte and male gametophyte. जो मेल गैमीटोफाइट है वो स्पर्म प्रोड्यूस करता है, फीमेल गैमीटोफाइट जो होती है वो एग सेल प्रोड्यूस करती है। फिर इन दोनों की फर्टिलाइजेशन होती है, फर्टिलाइजेशन होने के बाद बनेगा जाइगोट। ठीक है, यहाँ पर ये सारा स्ट्रक्चर चला आ रहा है, यहाँ तक ये क्या था, हिप्लॉइड था, यानी जूस्पोर से लेकर यहाँ तक जो स्ट्रक्चर था वो क्या था, हिप्लॉइड था। तो जैसे ही फर्टिलाइजेशन होगी ये दोबारा से क्या हो जाएगा, डिप्लॉइड स्ट्रक्चर बन जाएगा, डिप्लॉइड स्ट्रक्चर बन गया, ठीक है। तो अब यहाँ पे जैसे हमने यहाँ पर देखा था कि लोअर सेल जो है वो नीचे की तरफ आउटग्रोथ बनाएगा, आउटग्रोथ बनाने के बाद नीचे की तरफ होल्ड फास्ट, दरमियान में स्टाइप और ऊपर की तरफ ब्लेड बन जाएगा। तो इसी तरह से ये नीचे की तरफ ग्रो करना शुरू किया है और इसने दोबारा से क्या बना दिया, स्पोरोफाइट स्ट्रक्चर बना दिया। तो ये है इसकी alternation of generation, sporophyte से बना गैमीटोफाइट, गैमीटोफाइट से दोबारा से बना स्पोरोफाइट स्ट्रक्चर। तो ये टॉपिक यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। अल्लाह हाफिज़।